स्वास्थे में सरकार की भूमी का इसे ही स्वास्थे में सरकार की भूमी का कि सरकार का क्या रोल होता है स्वास्थे में लेकर कि किस तरीके से लोगों की हेल्थ को लेकर सरकार काम करती है सरकार कैसे हॉस्पिटल्स चलाती है प्राइविट हॉस्पिटल्स और जो गौर्मेंट हॉस्पिटल्स है इनके बारे में हमने लेकिन जहां दूसरा है और दूसरा है आपकी निजी स्वास्थे सेवाँ है ने से सबस्टाइब का अबमनेक्स पड़ा है जिस्में अमन गया था ठीक हाई बुख्वा हुआ था इसे आमन गया था ऑर इसके वहां पर बहुत कम नाम मात्र रुपे लगे थी उसके मात्र 1.500 रुपे में उसका पूरा ट्रिट्मेंट हो गया था लेकिन जहां दूसरा उसका फ्रेंड रंजन गया वो एक निजी स्वास्ते सेवाई थी प्राइविट हॉस्पिटल था और जहां पर जाते ही पहले ही काउंटर पर उन्हें 500 के तो स्लिपी बन वानी पड़ी ठीक है और यहां पर उसके लगभग 3.500 से 4.000 रुपे खर्च हुए तो आज हम इनी के बारे में डिटेल से बात करेंगे सार्वजनिक स्वास्ते सेवाई और निजी स्वास्ते सेवाई तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं सार्वजनिक स्वा स्वास्ते स्वास्ते केंदर या हॉस्पिटल हैं जिनने मbalमट्न चराती हैं उनका भी इलाज प्रदान ही लोग करते हैं ग्राम के शेत्र पर एक स्वास्ते केंद्र होता है जरतर गाओं में हॉस्पिटल है एक स्वास्ते केंद्र होता है जहां पर एक नर्स होती है एक ग्राम स्वास्ते सेवक होता है तो बेटा इस नर्स को और ग्राम स्वास्ते सेवक को प्रशिक्षन दिया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है, समानले बिमारियों के ट्रीटमेंट के लिए और वे प्रात्मिक स्वास्ते केंदर केंदर के डॉक्टरों की देख़रेक में काम करते हैं, जो स्वास्ते केंदर ब बहुत सारे मरीज वहाँ पर आते हैं और जिला स्थर पर जिला अस्पताल होता है जो कि इन सभी स्वास्ते किंद्रों की देख भाल करता है मतलब एक जिले के अंतरगर जितने गाउं आ गए और उनके अंदर जितने भी ये स्वास्ते किंद्र बने हैं उन सब का निरिक्षन ह जिला अस्पताल करता है बड़े शहरों में कई अस्पताल होते हैं जैसे एक वह था जिसमें अमन को ले जाया गया अमन ने एक गौर्णमेंट होस्पिटल में गया था तो एक बहुत बड़े से सरकारी होस्पिटल में गया तो बड़े शहरों में एक से जादा सरकारी होस्पिटल भी होते हैं और ऐसे भी विशेश सरकारी अस्पताल हैं जिनका जिक्र हाकिम शेक की कहानी में हुआ कि बहुत सारे special government hospital में हाकिम शेक को लेकर गए लेकिन हर एक ने उसे वहाँ पर admit करने से मना कर दिया था ठीक है तो हर तरीके के hospitals वहाँ पर मिलते हैं इन स्वास्थे सेवाओं को हम सार्वजनिक स्वास्थे केंदर क्यों कहते हैं इसके भी कई reason है देखिए ये स्वास्थे सेवा को कई कारणों से सार्वजनिक कहा जाता है सरकार ने सभी नागरिकों को स्वास्थे सेवा प्रदान करने के लिए वचन बदता को पूरा करने के लिए मतलब सरकार जो है सभी नागरिकों को स्वास्थे सेवा प्रदान करने की जो वचन बदता होती है मतलब जब भी एक Government, एक नई गौर्मेंट बनती है तो वो कई सारे शपत लेती है उसमें उसकα सबसे पहला काम होता है लोगों की भलाई के लिए काम करना अपने देश के नागरिकों की रक्षा करना उनके स्वास्थे की रक्षा करना तो ये जो वच्छन बदता उसने की उसको पूरा करने के लिए ये अस्पताल वैस्वास से केंदर स्थापिक किये गॉर्मेंट ने इन सेवाओं को चलाने के लिए धन उस पैसे से आता है जो लोग सरकार को टेक्स के रूप में देते हैं मतलब गॉर्मेंट इतना काम कर रही है हॉस्पिटल में बहुत खर्चा होता है डॉक्टर की सैवरी जवाईयां मरीजों के ट्रीटमेंट के लिए बहुत सारे टैस्ट किये जाते हैं ठीक है बहुत सारे एक्क्यूपमेंट्स खरीदने पड़ते हैं तो ये सारा खर्चा गॉर्मेंट कहां से करती है गॉर्मेंट के पास जो ये पैसा आता है ये उन टैक्सिस से आता है जो हम पे करते हैं जैसे कि हम इंकम टैक्स पे करते हैं हर एक चीज जो हम खरीदते हैं उसके उपर टैक्स लगा होता है आप देखिए छोटी सी भी चीज़ हम खरीते हैं उसके पीछे जब आप देखेंगे जहां MRP दिखी है कि inclusive all tax सभी करो सहित उसमें कर एड हुआ होता है उसके इलावा सरकार road tax लेती है एना electricity पर tax लेती है बहुत सारे taxes government के पास आते हैं जिसे वो लोगों के welfare के लिए use करती है जो लोग सरकार को tax के रूप में देते हैं ये पैसे से वो इन स्वास्ते सेवाओं को चलाती है इसलिए ये सुमिधाय सभी के लिए है क्योंकि tax लोगों को प्रदान कर रही है कि सभी लोगों को दे रही है अमीर भी है उसमें और गरीब भी तो वो उसकी cost ऐसी रखे उसकी कीमत ऐसी हो या तो वो लोगों को बिल्कुल free दे ये सब कुछ treatment या फिर ऐसे कीमत पर की गरीब व्यक्ति भी उससे effort कर सके बहुत कम कीमत पर लोगों को वो सुमिधाय प्रदान करने की पूरी-पूरी कोशिश करती है इसलिए ये सुमिधा प्रदाना हैजाद चिकन गुनिया आधि को फैलने से रोगना ये बिमारियां बहुत जादा फैले नहीं इन बिमारियों को फैलने से रोखने के लिए भी गौर्वर्मेंट कई तरीके के अभियान चनाती है इसकी वेवस्ता सरकार को लोगों के सहयोग से करनी होती है कोई अभी काम गौर्मेंट अकेले नहीं कर सकती जब तक कि उसमें लोगों का पार्टिसपेशन नहीं हो यदि लोग उसमें पार्टिसपेट नहीं करेंगी तो वह सफल हो जाएगी उधारन के लिए मच्चरों को पैदा होने से रोकने की अभियान को सफल बनाने के लिए ये आगरोप करती है कि वो अपने कूलर में गंदे पानी को ना छोड़े समय समय पर कूलर की सपाई करें अपने आज पास के एरिया में पानी ना इकट्था होने दें और जदी लोग गौर्मेंट की मदद नहीं करेंगे तो मच्चर फैरते ही रहेंगे यदि लोग गौर्में पड़ा था कि ट्रेन से गिर जानी के कारण हाकिम शेख को सिर में बहुत चोट आई और उन्हें एक के बाद एक कई हॉस्पिटल ले जाया गया लेकिन कई घंटों तक किसी भी हॉस्पिटल ने सरकारी हॉस्पिटल ने उन्हें एडमिट नहीं किया हर किसी ने अलग लग बनाए और लास्ट में एक निजी एस्पताल ने उन्हें एडमिट किया और उनका ट्रीक्मेंट हुआ और फिर आपने पड़ा कि उनकी संस्का जो थी उसने और हाकिम शेक ने मिलकर सरकारी हॉस्पिटल के खिलाफ उन्होंने एक केस फाइल किया था एक मामला दर्ज किया था कोड में तो कोड ने क्या फैसला दिया क्या आप इसके बारने में जाना चाहते हैं जाना चाहोगे कि मामले में कोड ने क्या देने दिया हमारे सविधान के अनुसार लोगों के हिटों को सुनिश्चित करना और सब को स्वास से सेवाएं प्रदान करना सरकार का प्राथमिक करता वे कि सरकार की ये पहली ड्यूटी है कि सभी लोगों को स्वास से सुविदाएं प्रदान करें सरकार को हर व्यक्ति के जीवन के अधिकार की रक्षा करनी है अदालत ने कहा कि हाकिम शेख को जिन कठनाईयों से गुजरना पड़ा उसमें उसकी जान भी जा सकती थी कि उसे जीवन की सुरक्षा नहीं दी जा रही है कि हमने उस व्यक्ति को जीवन की सुरक्षा नहीं दी अधालत ने यह भी कहा कि ये सरकार का कर्तव्य है कि वे मरीजों को अवश्यक सुविदाएं प्रदान करें कि जो नैसेसरे स्वास से सिवाएं हो तो सभी को लेकिन ऐसा नहीं हुआ था, अस्पतार और उनके स्वास्ते संबंधी करमचारियों को अवश्यक इलाज प्रदान करड़ी की जिम्मेदारी करने चाहे करें, सरकार तो करें करें, उसके साथ साथ जो आपर डॉक्टर हैं और जो करमचारी हैं, वो भी अपनी ड्यूटी को इलाज परव्य किये गए, पूरे खर्चे का भुपतान करें, मतलब गॉर्मेंट हॉस्पिटल ने उन्हें मना कर दिया और गॉर्मेंट हॉस्पिटल जो है, एक राज्ये के अंदर स्टेट गॉर्मेंट ही चलाती है, तो पोर्ट ने स्टेट गॉर्मेंट को ये ओर्डर लेकिन ऐसा नहीं हुआ, इसलिए उसने जितना भी पैसा खर्च किया है, वो स्टेट गौर्वर्मेंट उसे वापिस करेगी. तो पिटा ये तो बात थी सारजनिक स्वास्थे सेवाओं की अब हम बात करते हैं निजी स्वास्थे सेवा है जैसा कि नाम से पता चल रहा है ये गौर्वर्मेंट के एंडर नहीं है निजी मतलब किसी एक व्यक्ति की हो सकती है या दो-चार व्यक्ति मिलकर या फिर कोई कमपनी इसे चला सकती है सरकार की नित्रत्व में नहीं है ये हमारे देश में कई तरहे की निजी सेवाओं पाई जाती है जो बड़ी संख्या में डॉक्टर अपने निजी दवा खाने चलाते है कई प्रकार की निजी स्वास्य सेवाओं हैं डॉक्टर अपने पर्सनली छोटे-छोटे क्लिनिक खोल लेते हैं अपने हॉस्पिटल्स खोल लेते हैं डॉक्टर ग्रामिन शेत्रों में पंजीक्रद चिकिस्था व्यविसाई मिल जाते हैं शेहरी शेत्रों में बड़ी संख्या में डॉक्टर हैं जिन्नों में बहुत से विशेश की सेवाई प्रदान करते हैं विशेश बिमारियों को भी ट्रीट करते हैं ये लोग और निजी रूप से चलाए जा रहे अस्पताल वे नर्सिंग होम भी हैं शेहरों में और काफी संख्या में कई सरारी प्रियोक शाला हैं कई सारी लैब हैं जो की परिक्षन करती हैं कि किस प्रकार की बिमारी है या कोई और उन्हें इस प्रकार की विशेश सुविधाय देती हैं जैसे उनका एक्सरा करना उनका अल्टरसाउं करना उनकी बिमारियों की पहचा जैसे कि इसके नाम से हैं ग्याद होता है कि निजी स्वास्य सेवाओं पर सरकार का स्वामित विया नियंत्र नहीं है। अमन को एक गॉर्मेंट होस्पिटल में ले जाया गया तो उसका खर्चा बहुत काम हुआ लेकिन जहां रंजन प्राइवेट होस्पिटल में गया तो सेम बिमारी के लिए उससे बहुत ज्यादा पैसा खर्च करना बढ़ा। और गॉर्मेंट की ये ड्यूटी है कि देश के हर एक नागरिक को स्वास्पिर स्वाइब उपलब्ट कराया। और निजे स्वास्ते सेवाए क्या है जिने कोई व्यक्ति या अपि व्यक्तियों का सभू मिलकर खोलता है कोई कंपनी भी इसे खोल सकती है यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति जाता है तो उससे बहुत ज़्यादा ट्रीट्मेंट पर खर्च करना पड़ता है तो गरीब व्यक्ति तो यहां जा नहीं पाएगा इसी लिए सरकार ने समझनेक स्वास्ते से वह बनाई हैं ताकि गरीब व्यक्ति भी अपनी बिमारी का इलाज कर सेए ठीक है बेटा आज के लिए बस इतना ही ओके